दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to download and install any WiFi driver in Windows 10 या किसी भी माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में किस तरह आप download कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने स्टार्ट के बटन पर राइट क्लिक करना है या विंडो प्लस आर प्रेस करना है। तो रन कमांड ऑटोमेटिकली हमारे पास अपीयर हो जाएगा। इसकी सर्च बॉक्स में हमने टाइप करना है D E V M G M T dot M S C और ओके के बटन पर अप्लाई करना है। तो जैसे ही ओके करेंगे, डिवाइस मैनेजर का बॉक्स कुछ इस तरह से हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हमने क्या करना है, नेटवर्क अडाप्टर, इसको सिलेक्ट करके मोर के बटन पर क्लिक करना है और रेल लिंक या Wifi Driver या वाईफाई अडाप्टर, यहाँ पर ये ऑप्शंस होंगी, इसके ऊपर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में आना है। तो जैसे ही प्रॉपर्टीज़ में आएंगे तो ये मिनी बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हमने क्या करना है, ड्राइवर के बटन पर क्लिक करना है, अपडेट ड्राइवर करना है और browse my computer for drivers, इसके ऊपर यानी कि सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, let me pick को सिलेक्ट करना है। अगर हम देखें इस बॉक्स में हमारे पास दो ड्राइवर्स हैं, यानी कि वाईफाई के जो अपग्रेड ड्राइवर हैं वो दो हैं या सॉफ्टवेयर यहाँ पर हमारे पास दो हैं। इसको हमने वन बाय वन करके नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है, यानी कि सिलेक्ट करना है और नेक्स्ट करना है। इंस्टॉलिंग ड्राइवर, तो ऑटोमेटिकली जो ड्राइवर है वो अपडेट और इंस्टॉल हो जाएगा या download इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं Windows has successfully updated your drivers. इस बॉक्स को क्लोज करेंगे। बॉक्स को क्लोज करने के बाद तमाम जितने भी बॉक्स हैं इनको क्लोज करने के बाद आपने क्या करना है, सिंपल सा काम करना है, आपने अपने पीसी को रीस्टार्ट करना है। तो अपडेट हो चुका है ड्राइवर। तो इसी तरह आप अपने तमाम जितने भी ड्राइवर्स हैं उनको अपडेट कर सकते हैं।